Hi guys, VR Gujju channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे moong ki sabzi. मूंग के जो दाने होते हैं उनकी सब्जी बनाएंगे, जो है प्रेशर कुकर में बनाएंगे। आपको इस तरह के मूंग हर एक ग्रोसरी शॉप में मिल जाएंगे। तो इस मूंग को हमने प्रेशर कुकर में बनाना है, इसलिए इस मूंग को छह से सात घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था और अब हमारे मूंग अच्छी तरह से भिगो गए हैं। इसी के साथ इसमें डालने के लिए हमने जो रेगुलर मसाले होते हैं वही लिया है, साथ में नमक लिया है, इसी के साथ हमने चीनी ली है इसमें, इससे उनका कलर बहुत ही अच्छा आता है। इसी के साथ हमने इसमें डालने के लिए उनके वघार के लिए चॉप किए हुआ लहसुन, अदरक और मिर्च और साथ में कड़ी पत्ते लिए हैं, साथ में बारीक चॉप किया हुआ टमाटर लिया है, इसी के साथ धनिया लिया है जो लास्ट में गार्निशिंग के लिए यूज होगा। तो सबसे पहले हम प्रेशर कुकर में इस सब्जी को बना रहे हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ प्रेशर कुकर ले लिया है और इसमें तीन टेबलस्पून जितना ऑयल ले लिया है और हमने गैस की फ्लेम ऑन कर दी है और हमारा ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें राई के दाने को ऐड करेंगे। देखो, सबसे पहले राई को ऐड करेंगे। हमारी राई गर्म हो जाए इसके बाद हम इसमें जीरा डालेंगे, जिससे उनकी फ्लेवर बहुत ही अच्छी आती है सब्जी में। देखो, हमने जीरा भी डाल दिया है और अब जो हमने बारीक चॉप किया हुआ, सॉरी हमने जो हल्दी पाउडर है पहले ऐड करेंगे, इसके बाद चॉप किया हुआ अदरक, लहसुन, मिर्च और कड़ी पत्ते ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। इसी के साथ जो हमने मूंग को पानी में भिगो कर रखा था उनको पानी से निकाल दिया है और इस मूंग के दाने को इसमें डाल दिया है। और अब अच्छे से एक पानी लिया है, दो कप जितना पानी इसमें जाएगा, तो दो कप पानी इस तरह से ले लिया है हमने। इसके बाद हमने जो चॉप किया हुआ टमाटर रखा था वो ले लेंगे और इसमें डाल देंगे। इसी के साथ अब इनके मसाले करेंगे। तो इसके लिए हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना, जिन जितना आपको तीखा पसंद हो। इसी के साथ धनिया पाउडर और नमक डाल दिया है, नमक भी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। इसी के साथ चीनी को ऐड किया है, आप चीनी ऐड करना नहीं चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हो। और अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। और अब हमारा जो प्रेशर कुकर का ढक्कन है वो बंद कर देंगे और उनकी मीडियम गैस पर चार विसल कर लेंगे हम।
देखो, इस तरह से मैंने मीडियम गैस रखा है। अब हमारे चार विसल हो चुकी है और हमारा प्रेशर कुकर भी ठंडा हो गया है। मैं आपको सब्जी दिखाती हूँ कैसी बनी है। तो देखो, बिल्कुल भी पानी वाली नहीं बनी है, बहुत ही अच्छी बनी है, कलर में भी बहुत ही अच्छी बनी है। और अब मैं आपको एक दाना दिखाती हूँ। देखो, अच्छे से प्रेस हो जाता है, यानी कि हमारा दाना भी पक चुका है, कहीं पर भी कच्चा नहीं रहा है। और अब हम लास्ट में धनिया को ऐड कर देंगे इसमें। और हमारी सब्जी है वो खाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। आप इन्हें गर्मा-गर्म रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। और ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर देना। और आगे ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए VR Gujju चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।